नमस्कार दोस्तों, मैं pramod rathore स्वागत करता हूं आपका Talk of Life के इस एपिसोड में। दोस्तों आज हमारा संडे स्पेशल एपिसोड है, तो आज हम बात करेंगे किसी चलचित्र के बारे में। दोस्तों आज हमने जिस चलचित्र को लिया है वो है 1965 में रिलीज हुई guide. दोस्तों फिल्म का नाम है guide. दोस्तों guide के बारे में बात करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के घंटी को दबाकर ऑल के नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लें, जिससे मैं जब भी कोई नई वीडियो लेके आऊँ इसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों guide film अंग्रेजी लेखक R. K. Narayan द्वारा लिखित उपन्यास the guide के ऊपर है। दोस्तों बात करें इस फिल्म के डायरेक्टर की, तो इस फिल्म का डायरेक्शन किया था Vijay Anand जी ने। दोस्तों Vijay Anand जी Dev Anand जी के छोटे भाई थे। और दोस्तों बात करें इस फिल्म के म्यूजिक की, तो इस फिल्म को म्यूजिक से संवारा था SD Burman साहब ने। और दोस्तों बात करें इसके फिल्म के गानों की, तो इस फिल्म के बोलों को लिखा था Shailendra जी ने। अब दोस्तों बात करते हैं इस फिल्म के कलाकारों की, तो दोस्तों इसमें मुख्य भूमिका में Dev Anand साहब थे और wahida Rahman थीं। और दोस्तों इनका साथ दिया था लीला चिटनिस, अनवर हुसैन, उल्लास, गजानन जागीरदार, राशिद खान, किशोर साहू, प्रवीण कौल, पूर्णिमा, कृष्ण धवन और प्रेम सागर जी ने। दोस्तों बात करें इस फिल्म के गीतों की, तो दोस्तों इस फिल्म के गीतों को अपनी आवाज़ दी थी लता मंगेशकर, मोहम्मद रफ़ी और किशोर कुमार और मन्ना डे। दोस्तों अब इसकी कहानी पे आते हैं, तो दोस्तों इसकी कहानी वर्तमान में शुरू होती है। जो राजू गाइड रहता है वो जेल से रिहा होता है और कहानी अतीत में जाती है। दोस्तों रा, जो राजू गाइड रहता है उसका काम पुरातत्विक जो स्थल रहते हैं उन्हें दिखाने का रहता है। एक दिन क्या होता है कि एक बूढ़ा पुरातात्विक विशेषज्ञ जो अपनी युवा पत्नी रोजी के साथ शहर में आता है और राजू को अपने साथ काम के लिए रख लेता है। दोस्तों जो पुरातात्विक विशेषज्ञ रहता है वह जंगलों में जाता है और एक गुफा की खोज करता है और वह अपनी खोज में इतना खो जाता है कि अपनी पत्नी पर ध्यान नहीं दे पाता, जिससे क्या होता है कि जो उसकी जो युवा पत्नी रहती है वो राजू गाइड से संपर्क में आ जाती है और राजू गाइड को बताती है कि वह एक वेश्या की पत्नी है और उसने एक भारी कीमत चुकाई है इस बूढ़ी से शादी करने पे। दोस्तों वो बताती है कि उसे नृत्य का और गाने का शौक़ है, लेकिन यह उसके पति को बिल्कुल पसंद नहीं, जिसके कारण वो अपनी सारी इच्छाओं को भुला चुकी है। जो उसकी युवा पत्नी रहती है वो कुछ नींद की गोलियाँ खा लेती है और आत्महत्या की कोशिश करती है। जब इस बात का पता उसके पति को चलता है तो उसका पति उन गुफाओं से वापस आता है और अपनी पत्नी को सही सलामत देकर कहता है कि तुम आ, मुझे परेशान कर रही हो और अगर तुम्हें मरना ही था तो बहुत सारी नींद की गोलियाँ खा के मर सकती थी ये वो, और उनमें बहस हो जाती है। जिससे क्या होता है कि उसकी जो युवा पत्नी रहती है रूजी, वह राजू गाइड से प्रेम करने लगती है करने लगती है। लेकिन धीरे धीरे क्या होता है कि एक दिन जब रूजी अपने पति के पास जंगलों में जाती है तो वहाँ पे देखती है कि उसका पति किसी आदिवासी लड़की के साथ रोमांस लड़ा रहा है और उसकी वहाँ पे उससे कहा सुनी हो जाती है और वह वापस आ जाती है। जिसके बाद क्या होता है कि वो राजू के संपर्क में आ जाती है और राजू से प्यार करने लगती है। इसके बाद क्या होता है कि राजू और वो उस, उसकी जो बूढ़े की जो पत्नी रहती है रूजी, दोनों साथ रहने लगती हैं। जब इस बात का पता है इसकी राजू की माँ और इसके एक मामा है उनको चलता है तो वो नाराज़ हो जाते हैं और कहते हैं कि तुम एक वेश्या की लड़की के साथ नहीं रह सकते ऐसा वैसा, और वो राजू को छोड़कर चले जाते हैं। दोस्तों इन सबसे नाराज़ होकर एक राजू का दोस्त रहता है ड्राइवर, वह भी राजू से नाराज़ होकर चला जाता है और राजू क्या करता है कि उसे रूजी को प्रोत्साहन करता है और अपने जो उसकी जो इच्छाएँ छूट चुकी थी जैसे नृत्य करना, गाना, उन्हें दोबारा से शुरू करवाता है। और धीरे धीरे रूजी इतनी आगे निकल जाती है कि भाई एक स्टार बन जाती है और काफ़ी पैसे वाले हो जाते हैं, जिससे राजू भी कुछ गलत आदतों में पड़ जाता है। क्योंकि दोस्तों उसकी पत्नी के द्वारा जो पैसा आता है राजू ने जुआ शराब में <coughs> सॉरी उड़ाने लगता है। और एक दिन जब वो बूढ़ा लौट कर अपनी चाहता है कि वो अपनी पत्नी के पास वापस आ जाए, और जब वो एक फूल का गुलदस्ता लेके आता है तो उसे राजू टकरा जाता है। और राजू सोचता है अगर मैंने इन दोनों को मिला दिया तो ये फिर से एक हो सकते हैं, तो उन्हें वो मिलने नहीं देता। जब बूढ़ा उसे राजू को बताता है कि उसकी पत्नी रूजी के कुछ लॉकर में गहने हैं, उन्हें निकालने के लिए उसके साइन की ज़रूरत है, तो दोस्तों राजू ही उसके नकली साइन करके उसे दे देता है। और इस बात का पता धीरे धीरे जब रोजी को चलता है तो राजू को जेल हो जाती है। और जब राजू को जेल हो जाती है तो जब कुछ समय बाद जो अब रिहा होना होता है तो राजू की माँ और राजू की जो पत्नी रूजी, जो कि उस बूढ़े व्यक्ति की पत्नी थी, अब उसकी प्रेमिका है, उन वो दोनों जब जेल पे जाती हैं तो उन्हें पता चलता है कि राजू तो अच्छे आचरण के कारण उसकी जमानत छः महीने पहले ही हो चुकी है। और दोस्तों वो उसे ढूँढने लगती हैं। लेकिन दोस्तों जो राजू गाइड रहता है वो अचानक से एक दिन किसी गाँव में पहुँच जाता है और रात को एक खंडन हुआ मंदिर में कुछ साधु महात्माओं के साथ रात गुजारता है। तो सुबह जो साधु महात्मा रहते हैं वो जल्दी उठकर जाते हैं तो वो देखते हैं कि राजू ऐसा ही सो रहा है, उसे ठंड लग रही तो वो उसे अपना पीताम्बर उड़ा देते हैं और चले जाते हैं। दोस्तों, जब एक गांव का एक व्यक्ति भोला जो मंदिर आता है तो वो देखता है कि एक व्यक्ति पीताम्बर ओढ़ के सो रहा है, तो वो उसे कोई साधु महात्मा समझ लेता है और अपनी समस्या बताने लगता है। दोस्तों, भोला की समस्या क्या रहती है कि उसकी एक युवा बहन है जो शादी करने के लिए तैयार नहीं होती है। तो वो राजू को बताता है कि मेरी बहन शादी करने के लिए तैयार नहीं हो रही है, तुम उसे समझाओ, तो तुम समझाओ तो वो मान जाएगी। और दोस्तों ऐसा ही होता है, जब राजू उसे समझाता है और वो शादी के लिए तैयार हो जाती है, जिससे भोला की आस्था राजू के प्रति और बढ़ जाती है और वो सोचने लगता है कि ये तो कोई बहुत ही बड़ा साधु महात्मा है। दोस्तों एक दिन ऐसी बातों बातों में इसकी खबर पूरे गांव में फैल जाती है और सारे गांव के लोग उसे आदर पूर्वक मान सम्मान देने लगते हैं और उसे खाने पीने का प्रबंध कर देते हैं। दोस्तों एक दिन वो कहानी सुनाता है कि एक बार एक किसी गांव में अकाल पड़ा था, तो एक महात्मा ने ग्यारह दिन तक उपवास रख के अकाल को समाप्त कर दिया था। और दोस्तों अचानक ऐसा ही उसी गांव में हो जाता है, उस गांव में बारिश नहीं होती है और अकाल आ जाता है। तो सभी लोग उस राजू को, गाइड को जाकर बोलते हैं कि आप बड़े साधु महात्मा हैं और आप उपवास करिए जिससे पानी की बरसात हो और गांव की जो अकाल है वो समाप्त हो जाए। तो दोस्तों राजू उन्हें समझाता है कि मैं कोई साधु महात्मा नहीं हूँ, मैं तो एक जेल से रिहा हुआ कैदी हूँ, ऐसा वैसा। तो गांव वाले उसकी बात को नज़रअंदाज कर देते हैं और कहते हैं कि उस समय तुम किसी जेल के कैदी रहोगे, लेकिन आज तो तुम एक बड़े पहुँचे हुए साधु महात्मा हो। और दोस्तों क्या होता है कि वो व्रत रहना शुरू हो जाता है। दोस्तों जब व्रत चलते हैं तो उसका कुछ समय बाद उसकी हालत ख़राब होती जाती है, जिससे उसकी हालत ख़राब हो जाती है और राजू गाइड ख़त्म हो जाता है। दोस्तों इधर उसकी माँ और उसकी जो प्रेमिका रहती हैं वो भी आ जाती हैं। एक मंदिर में राजू की पार्थिव शरीर रखा हुआ है और वो दोनों उसके पास बैठी हुई हैं। इधर गांव में बारिश होने लगती है और गांव खुशहाल हो जाता है। दोस्तों कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। अब दोस्तों बात करें इसके कुछ अननाउन फैक्ट की, तो दोस्तों जो जिस उपन्यास से ये कहानी को ली गई थी उस उपन्यास में और कहानी में थोड़ा सा डिफरेंस है। दोस्तों उपन्यास में क्या होता है कि राजू की मृत्यु हो जाती है और गांव के जो अकाल के बारे में कोई बात नहीं की गई है, जबकि फिल्म में गांव का अकाल समाप्त दिखाया गया है। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन दबाएं। धन्यवाद, मिलेंगे अगली वीडियो में।